नमस्का दोस्तों मैं अवदरिस नाटानी फिर एक बार आप सबी का सवाध करता हूं हमारे इस ओन्लाइन लेक्चर्स में जिसमें कि हम वाटर डिमांड एन क्वांटिक्टी की स्टडी कर रहे थे आज हम इनमें इसमें देखेंगे कि इंडियन इस्टेंडर कोड की अकोडिं वाटर डिमांड क्या होती है वाटर डिमांड के टाइप्स उनको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स और उसके बाद में हमने डिजाइन पिरेट की स्टडी कर लीती है अब आज हम बीरो इंडियन इस्टेंडर्स या बी आईएस या इंडियन इस्टेंडर्स के अकोडिंग water demand कितनी होनी चीए यह आज हम इस lecture में देखेंगे तो जैसा कि आपके सामने Indian Standard Code है Indian Standard 1170 1993 तो यह हमारा Code है अब इसके अंदर आप देख सकते हो कि water supply requirement जो 4 point है वो है हमारा water supply requirement तो इसके according हमें यह दिया हुआ है कि water supply for residences तो यह हमें दिया हुआ है minimum of 72 hundred liters per head per day may be consider adequate for domestic need of urban communities तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि minimum 70-100 liter पानी एक व्यक्ति के लिए एक दिन में इंडियन इस्टेंडर ने consider किया हुआ है इसके बाद में अगर मैं आगे बात करूँ तो आगे इंडियन इस्टेंडर ने दिया हुआ है इसके लिए इसके लिए और अगर आउस में सर्विस कनेक्शन है वाटर सप्लाई का तो वहाँ पे 70-100 liter पर हैर पर दे consider किया हुआ है इसके बाद में सेकेंड पॉइंट दिया हुआ है community is with population 20,000 to 1 lakh अगर 20,000 से लेके एक लाग तक population है और full flushing system है तो उसके लिए 100 to 150 liter per hair per day 100 से 1500 liter एक आदमिक लिए एक दिन के लिए इंडियन इस्टेंडर ने provision दिया हुआ है इसके बाद में अगर मैं बात करू community with population about 1 lakh अगर 1 lakh population है किसे community की और वहाँ पे full flushing system है तो उसके लिए इंडियन इस्टेंडर ने 150 to 200 liter per hair per day 500 से 200 liter एक दिन में एक आदमिक लिए एक रखती के लिए provision दिया हुआ है इंडियन इस्टेंडर्स में इसके बाद में इसमें एक अदर प्रोविजन है कि out of the 150 to 200 liter per hair per day 45 liters per hair per day may be taken for flushing requirement and the remaining quantity for other domestic purposes इसके बाद में इसके बाद में अगर कोई बिल्डिंग है रहने के इसाप को छोड़ कर बाकी और किसी अदर परपरजेश के लिए यूज की जा दिये तो वहां के लिए भी इंडियन इस्टेंडर ने कुछ points consider किये हैं तो वो भी हम देख लेता हैं तो BIS ने factories where bathrooms are required to be provided वैसे हमने ये पहले देख लिया था लेकिन आज हम Indian standard code के आकूरिंग देख रहे हैं तो factories जहां पे bathroom provided है वहां पे Indian standard ने 45 per head per liter per day 45 liter एक दिन में एक व्यक्ति के लिए provision दिया हुआ है और अगर factories है बट वहां पे बात तुम available नहीं है तो उसके लिए 30 liter एक व्यक्ति के लिए एक दिन के लिए provision दिया हुआ है उसके बाद में अगर मैं बात करो hospitals की तो अगर hospital में 100 बेट से ज़्यादा बेड नहीं है तो 340 liter per day per head के लिए provision दिया हुआ है और अगर number of beds 100 से ज़्यादा हो जाते हैं तो उस condition में आपको 450 liter per head per capita 450 liter का provision दिया हुआ है उसके बाद में अगर मैं बात करूँ नर्सेज, home and medical quarters की तो 135 लिटर per head per day का provision है costals के लिए 135 per head के, hotels के लिए 180 per head, offices के लिए 45 liter per head, resto के लिए 70 liters per seat, cinema के लिए 50 liters per seat, school school में अगर day school है तो 45 liters per head और boarding school है तो 135 liter per head की water demand दिया हुई है तो इस तरह से Indian standard ने यह कुछ provisions दिये हुए है तो इस तरह से यह सारे provision complete होता है अब अगर मैं बात करूँ general तो Indian standard ने the value of water supply given as 152 to 200 liters per head per day may be reduced to 135 liters per head per day for house for lower income groups तो जैसा कि एक communities के लिए 150-200 liters per head per day का provision दिया हुआ है लेकिन अगर जो community है वहाँ पे गरी family रहती है तो उसके लिए वो जो मांग है वो 135 तक reduce हो जाती है तो इस तरह से जो general requirement दिया हुई है वो 135 से लेके 200 liter per head per day के साब से दिया है तो इस तरह से आज का यह lecture हम BIS के according water requirement पर समाप्त करते हैं जैहिन जैबारत